हरे कृष्णा। सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप सभी के प्यार की वजह से, आप सभी के सपोर्ट की वजह से हमारे चैनल को एक लाख सब्सक्राइबर्स का ये जो पहला माइलस्टोन है यूट्यूब पे, वो हम अचीव कर गए हैं आज। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत दिल से मैं धन्यवाद देना चाहता हूं। आज का जो हमारा वीडियो है वो conductor नंबर्स की हमारी जो सीरीज चल रही है उसका आखिरी नंबर आज हम लेने वाले हैं। आखिरी भाग्यांक वो है नंबर नौ। अभी तक हम एक से लेकर आठ तक कंप्लीट कर चुके हैं और जिसने भी नहीं देखा है वो हमारे चैनल पे जा सकते हैं, वहां पे प्लेलिस्ट का बटन है, प्लेलिस्ट को क्लिक करेंगे तो जितनी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे चैनल पे वो सब आप देख सकते हैं, चाहे वो ज़ोडिएक साइंस की हो, चाहे वो मंथ की हो, चाहे वो mulank की हो, चाहे वो भाग्यांक की हो। आप आराम से एक एक कर कर सिस्टमैटिक वे में सब सेटल है, वहां से आप देख सकते हैं। तो आज नौ नंबर की बारी में है, जिसका भी भाग्यांक नौ नंबर है, नौ है, ये वीडियो उनके लिए है या फिर जो नौ नंबर भाग्यांक वालों के साथ जुड़े हुए हैं उनके लिए ये वीडियो है। ठीक है जी, तो बहुत ही छोटा सा वीडियो होगा, पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा और सब्सक्राइब तो करते रहिए। अब तो हमें अगले माइलस्टोन को बहुत जल्दी टच करना है जो कि है वन मिलियन का, यानी कि दस लाख सब्सक्राइबर्स का। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो भाग्यांक निकालने का तरीका क्या होता है हर वीडियो में बताता हूं, इस वीडियो में भी जरूर बताऊंगा। जो पहली बार देख रहे हैं उन्हें पता तो होना चाहिए कि भाग्यांक कैलकुलेट कैसे करते हैं, होता क्या है। तो भाग्यांक कैलकुलेट करने का करने का जो बहुत ही सिंपल तरीका है वो आपको बता देता हूं। आपकी जो डीओबी है, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है, उसको पूरे का टोटल करना होता है हमको और सिंगल डिजिट में जाना होता है। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, उदाहरण के तौर पर एक डीओबी है चौदह अगस्त उन्नीस सौ पिचासी, फोर्टीन अगस्त फोर्टीन एट नाइनटीन एटी फाइव। इन सबको ऐड करते हैं, one plus four five, five plus eight thirteen, thirteen plus one fourteen, fourteen plus nine is twenty three, twenty three plus eight thirty one, thirty one plus five is thirty six और डबल फिगर आ गया, हमने आपको कहा था सिंगल फिगर में जाना है, three plus six is equals to nine, तो नौ आ गया। तो ऐसे जब आपकी पूरी डीओबी को जब आप टोटल कर लेते हो और उसका जो सिंगल डिजिट में नंबर आता है वो आपका भाग्यांक कहलाता है। तो इस डीओबी वाले इंसान का भाग्यांक नौ है, तो उसी के बारे में हम बात करना चाह रहे हैं। तो नौ भाग्यांक वाले होते कैसे हैं? देखिए नौ नंबर जो है वो मंगल देव जी का नंबर है। मंगल देव जी सेनापति हैं, ठीक है, समस्त देवताओं के सेनापति है। तो एक तो करेजियस होता है ऐसा व्यक्ति, थोड़ा सा एग्रेसिव हो सकता है, थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना कि गुस्सा जल्दी आ जाना, पर डर न, डरता नहीं है ऐसा व्यक्ति, डर डर के नहीं जीता, वो खुल के जीता है और बहुत हिम्मत वाला होता है। ऐसे लोग नौ भाग्यांक वाले सोशल भी बहुत होते हैं, प्लस जो सोशल एक्टिविटीज में जुड़े होते हैं। उनका दिल करता है कि हम किसी भी प्रकार की सोशल एक्टिविटी में या बेटरमेंट, सोसाइटी की बेटरमेंट के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए किसी भी प्रकार से अगर मैं हेल्प कर सकूं तो हेल्प करना चाहूंगा। इस तरीके की सोच नौ भाग्यांक वालों की होती है। ऐसे लोग स्वार्थी नहीं होते, आदर्शवादी होते हैं इनफैक्ट, और मर्सीफुल होते हैं, करुणा से भरा हुआ होता है उनका दिल, उनको दया बहुत जल्दी आ जाती है। आप नौ भाग्यांक वालों के पास जाके अगर अपनी व्यथा सुनाओगे तो वो आपकी हेल्प कर देंगे। इनफैक्ट अगर उनके पास नहीं भी होगा तो भी वो बोलेंगे अरे यार ले जा यार, तू ले जा, तेरे को ज़्यादा ज़रूरत है। तो इसलिए तो इनका जो नेचर होता है वो इस तरीके का होता है। तो ये नौ नंबर वाले क्या है कि जैसे मैंने बताया करुणा मतलब मर्सीफुल बहुत होते हैं, इनके दया भावना बहुत ज़्यादा होती है, सरेंडर का मूड होता है इनका। ये पूरी अपने आप को कि यार तेरे को जो हेल्प चाहिए वो ले ले, उस तरीके के लोग होते हैं। तो भाग्यांक नौ वाले क्या है, कोमल हृदय के होते हैं, सॉफ्ट हार्टेड होते हैं, दूसरों की हेल्प करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल के भी ये तैयार रहते हैं दूसरों की हेल्प करने के लिए, चाहे उस उसको हेल्प करने में इनको थोड़ा नुकसान ही क्यों ना हो जाए, पर ये दूसरे की खुशी जब देखते हैं कि हाँ यार मैंने इसको हेल्प किया और ये उससे खुश है, सेटिस्फाइड है, तो उसकी खुशी से ये खुश हो जाते हैं। इस तरीके का इनका नेचर होता है। पर यहाँ प्रॉब्लम पता है क्या आ जाती है, दूसरे उनके इस नेचर का गलत फायदा उठाने लग जाते हैं, झूठ बोलकर मदद मांगने पहुंच जाते हैं और ये बेचारे सोचते हैं कि अरे सचमुच प्रॉब्लम में है और उसकी हेल्प करते हैं, अपना टाइम, अपना पैसा या अपनी चीज़ों का इस्तेमाल होने देते हैं। तो इनके लिए पहला सजेशन यहाँ पे यही आता है कि प्लीज़ आप थोड़ा सा ठोक पीट के दूसरों की मदद करिए, बहुत अच्छी बात है, पर थोड़ा सा ठोक पीट के यानी कि जांच पड़ताल कर कर ही किसी की मदद करिए, पता नहीं आपके पैसे का या आपकी चीज़ों का गलत फायदा ना उठा, उठा रहे हों। नौ भाग्यांक वालों को एक जिसे कहते हैं ना कि लव एंड अफेक्शन बहुत जल्दी हो जाता है लोगों से, और अपनी अपनी लाइफ के अंदर अगर वो किसी के भी प्रति एक प्रेम भावना रखते हैं, लव एंड अफेक्शन रखते हैं, चाहे वो दोस्त हो, चाहे रिश्तेदार हो या कोई रिलेशनशिप वाला व्यक्ति हो, वो अगर इनकी इनको धोखा दे देता है या इनको इनके बारे में कुछ गलत कह देता है तो इनको बहुत ज़्यादा ठेस पहुंचती है, बहुत ज़्यादा दुख होता है, उससे ये इनफैक्ट डिप्रेशन तक में चले जाते हैं। जैसे आपको आपने देखा होगा कि कुछ लोग होते हैं जिनको पता लगता है अच्छा उसने मेरे बारे में ऐसा बोला, तो वो एग्रेसिव हो जाते हैं, वो लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। पर ये लोग क्या होते हैं, बैक सीट पे चले जाते हैं, वो हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं। नौ भाग्यांक को कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी से भी जोड़ा जाता है और ऐसे लोग जो मैंने आपको बताया कि वो इमोशनल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, फिर ये अपनी क्रिएटिव क्रिएटिविटी को कहीं ना कहीं राइटिंग में प्रेजेंट करते हैं। बोल नहीं पाते, शेयर नहीं कर पाते, तो ये राइटिंग में चले जाते हैं और राइटिंग में जिस तरीके से अपनी चीज़ों का शो करते हैं, जिस तरीके से उसको खोल खोल कर रखते हैं, बहुत ये अपने आप को उससे स्ट्रेस फ्री करते हैं। तो ये बहुत अच्छा तरीका है वैसे स्ट्रेस फ्री रहने का कि आप अपनी चीज़ों को लिखना शुरू करिए। आप जो भी दिन भर में आपके साथ हुआ है उसको आप पेन डाउन करिए, तो आप देखिएगा कि जब आप लिख कर उठेंगे तो आपको लगेगा कि यार काफ़ी हल्का महसूस करें, क्योंकि आपने उन चीज़ों को, उन भावनाओं को कागज़ पे उतार दिया है, निकाल दिया है अपने अंदर से। कई बार bhagyank 9 वालों के साथ क्या होता है कि उनका नेचर जो होता है वो इस तरीके का होता है कि वो सबको मिला के चले, एक ब्रदरली वाला माहौल बना के चले, मदद का माहौल बनाए कि दूसरों की मदद करना, सब लोग जितने भी लोग साथी हैं वो भी आगे बढ़े, हम भी आगे बढ़ें। कई बार ऐसे लोग विपरीत डायरेक्शन में, ऑपोजिट डायरेक्शन में भी काम करने लग जाते हैं, वो दूसरों को नीचे खींचने का प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं कि सामने वाला आगे ना बढ़ पाए, पर वो ऐसा बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं कर पाते। तो क्यों क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि आपका नेचर ही नहीं है। आपका जो नेचर नहीं है, एक मछली जो है वो ज़मीन पर नहीं चल सकती, वो पानी में बहुत तेज़ी से दौड़ सकती है, पर ज़मीन पे वो उछलती रहती है, एक इंच भी वो चल नहीं सकती, तैर नहीं सकती, वो पानी ही चाहिए। तो उसी तरीके से अगर आप नौ वाले हैं, नौ bhagyank वाले हैं, तो आप इस चीज़ को समझिए कि आपका नेचर जो है वो दूसरों की हेल्प करना, सबको मिला के चलना, प्रेम मोहब्बत से चलना, ये इस तरीके का आपका नेचर है। बहुत ज़्यादा किसी को एग्रेसिवली आपको नहीं, क्योंकि नौ नंबर से एग्रेसिव आएगा, अपने आप को आपको कंट्रोल करके रखना है। दूसरों की आप दूसरों को पुल डाउन मत करिए, बल्कि उनको और बढ़ाइए, तो आपको भी और ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा, आपको भी और ज़्यादा मदद मिलेगी, आपको बहुत ज़बरदस्त सेटिस्फैक्शन मिलेगा लाइफ में। ठीक है जी, तो I hope आपको ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जो मैंने इस वीडियो में दी है आपको पसंद ज़रूर आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you so much for watching this video. God bless you all, all the best. Hare Krishna.